Kidney शरीर का एक ज़रूरी अंग है। अगर इसमें खराबी आ जाए तो बाकी अंगों में भी दिक्कतें शुरू हो सकती हैं। इसलिए kidney को हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब kidney में इन्फेक्शन होता है तो इसके क्या लक्षण हैं? kidney को हेल्दी बनाने के लिए क्या खाना चाहिए? कौन से फल सब्जियां ऐसी हैं जो kidney के लिए लाभकारी हैं? अगर नहीं तो ये वीडियो आपके और आपके परिवार की सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है। तो चलिए इस वीडियो के ज़रिए इन सवालों के जवाब जानते हैं। दोस्तों, ऊपर वाले ने हमारे शरीर को कुछ इस तरह से बनाया है कि अगर इसके किसी अंग में कोई दिक्कत आती है तो उसके लक्षण हमें महसूस होने शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, ठीक इसी तरह से हमारी kidney पर भी जब कोई दिक्कत आती है तो उसके लक्षण हमें महसूस होने शुरू हो जाते हैं। हालांकि kidney इन्फेक्शन या गुर्दे की बीमारी की शुरुआती प्रमुख लक्षण दिखने मुश्किल होते हैं, लेकिन कुछ आम समस्याओं का एक साथ होना खराब kidney की ओर इशारा करता है। अगर आपको पूरे दिन थकान रहती है, नींद नहीं आती, स्किन ड्राई हो रही है, बार-बार पेशाब आता है, पेशाब में खून आ रहा है या उसका रंग बदल रहा है, पैर ढकने और आंखों के आसपास सूजन आ रही है तो आपकी kidney खराब हो सकती है। ये सभी समस्याएं खराब kidney की पहचान होती है। अगर kidney में इन्फेक्शन शुरू हो गया है तो कोई सब्जियां और फल ऐसा है जो इस रोग में लाभकारी हो सकते हैं। ऐसे ही एक सब्जी है गोभी। अगर आप kidney इन्फेक्शन से बचना चाहते हैं तो अपनी थाली में गोभी को ज़रूर शामिल करें। गोभी के अंदर विटामिन सी, विटामिन के और फोलेट होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाकर गुर्दे के इन्फेक्शन से बचाते हैं। इतना ही नहीं, गोभी में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण kidney खराब होने से रोकते हैं। साथ साथ आपको बता देती हूँ, इसी तरह से अंडा है। अंडे का हर हिस्सा स्वास्थ्यवर्धक होता है, लेकिन kidney के लिए इसका सफ़ेद हिस्सा ज़्यादा फायदेमंद होता है। अंडे के सफ़ेद हिस्से में गुर्दे को स्वस्थ बनाने वाला प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए kidney की बीमारी से बचने के लिए अंडे का सफ़ेद हिस्सा ज़रूर खाएं। साथियों, kidney इन्फेक्शन में अगली फायदेमंद चीज़ है प्याज। हेल्दी kidney की डाइट में प्याज ज़रूर शामिल की जाती है, क्योंकि गुर्दे की बीमारी में नमक का सेवन नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए नमक के विकल्प के रूप में प्याज इस्तेमाल की जा सकती है। इसके अलावा प्याज के अंदर vitamin C, manganese, vitamin B और प्रीबायोटिक फाइबर होते हैं जो आपकी गट हेल्थ को भी बेहतर बनाते हैं। साथियों, इसी तरह से मूली है। मूली का सेवन भी kidney रोगियों को भरपूर करना चाहिए, क्योंकि मूली के अंदर पोटेशियम और फास्फोरस कम होते हैं। वहीं विटामिन सी भरपूर होता है जो kidney रोग के साथ दिल की बीमारी और मोतियाबिंद से भी बचाव करता है। साथियों, kidney के रोग में लहसुन भी काफ़ी फायदेमंद है, क्योंकि प्याज की तरह ये भी नमक का शानदार विकल्प है। वहीं इसके अंदर मौजूद vitamin C, vitamin B six सल्फर कंपाउंड्स एंटी इंफ्लामेटरी गुण के लिए जाने जाते हैं, जो कि kidney को स्वस्थ बनाते हैं। इसी तरह से kidney को फायदा देने वाले होते हैं अनानास। अनानास एक लो पोटेशियम फ़ूड है, जो कि kidney रोगियों को फायदा देता है। इसमें मौजूद fibre, vitamin C, bromelain, manganese गुर्दे की सूजन को कम करने, kidney इन्फेक्शन से बचाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी kidney रोग है तो आपको फ़ौरन वीडियो में बताई गई चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए ताकि आप kidney रोग में फ़ायदा पा सकें और अपनी।